तो hello guys, welcome back to our channel. आज हम बात करने वाले हैं आवर्त सारणी, जो कि मेंडलीफ द्वारा तैयार की गई थी। पिछले लेक्चर में बात किए थे न्यूलैंड्स धातु में धातु में कैसे वर्गीकृत किया तत्वों को, उपधातु में कैसे वर्गीकृत किया और संयोजकता के आधार पर कैसे वर्गीकृत हुआ है, न्यूलैंड्स का अष्टक नियम और क्या बात किए थे हम, त्रियक नियम के बारे में बात किए थे डोबेरेनर का, ठीक है। आज हम बात करने वाले हैं मेंडलीफ का आवर्त सारणी। मेंडलीफ का आवर्त सारणी एक फेमस आवर्त सारणी था, ठीक है। मेंडलीफ का हो गया, मोस्ले का, इसके बाद मोस्ले आएगा जो हमारा आधुनिक आवर्त सारणी के रूप में हम पढ़ते हैं। तो ये भी एक फेमस आवर्त सारणी था, कुछ सालों तक ये भी चला, अच्छा खासा आवर्त सारणी था, ठीक है। तो इस आवर्त सारणी का प्रतिपादन अठारह सौ उनहत्तर में हुआ था। किसने किया था? इस आवर्त सारणी का अब ये क्या बोलते हैं, प्रतिपादन लिख दो, ठीक है। इस आवर्त सारणी का प्रतिपादन किसने किया था? मेंडलीफ ने किया था, ओके। मेंडलीफ नामक एक वैज्ञानिक थे, उसने किया था, ठीक है। तो तत्वों के भौतिक एवं रासायनिक गुण उनके परमाणु द्रव्यमान के आवर्त फलन होते हैं। तो न्यूलैंड्स भाई साहब ने कहा था जाते जाते कि तत्व क्या होते हैं, आवर्त फलन होते हैं, ठीक है। तत्वों के आवर्ती आवर्त फलन होते हैं, ओके। मतलब तत्व क्या होते हैं, आवर्ती होते हैं, मतलब बार बार रिपीट होंगे, पीरियोडिक होते हैं। तो वही कहा है कि तत्वों के भौतिक एवं रासायनिक गुण उनके परमाणु द्रव्यमान के आवर्त फलन होते हैं। परमाणु द्रव्यमान के आवर्त फलन मतलब किसी निश्चित संख्या बाद परमाणु द्रव्यमान की किसी निश्चित संख्या के बाद क्या होगा, गुण समान हो जाएंगे, ठीक है। देखो, यदि तत्वों को उनके परमाणु द्रव्यमान के क्रम में सजाया जाए तो एक निश्चित संख्या बाद समान गुण वाले तत्व पाए जाते हैं। यही क्या है, आवर्त फलन, ठीक है। ये पहला मेंडलीफ का आवर्त सारणी का स्टेटमेंट था, बात समझ में आ रही है। तो मेंडलीफ को अठारह सौ छप्पन में स्नातकोत्तर, स्नातकोत्तर एक उपाधि है, एवं अठारह सौ पैंसठ में पीएचडी की उपाधि मिली। याद रखना, इंपॉर्टेंट डेट है, ठीक है। अठारह सौ छप्पन में स्नातकोत्तर, अठारह सौ पैंसठ में पीएचडी की उपाधि मिली। मेंडलीफ की समय कुल तिरसठ तत्व ज्ञात थे। कितने तत्व ज्ञात थे? तिरसठ तत्व। और न्यूलैंड्स के समय कितने तत्व ज्ञात थे? छप्पन तत्व। हम पिछले लेक्चर में पढ़े थे न्यूलैंड्स के समय, किसके समय? न्यूलैंड्स, एक वैज्ञानिक था वो भी। चलो, आवर्त सारणी के उदग्र स्तंभों को वर्ग कहते हैं। मतलब सारणी कैसा होता है? आवर्त सारणी देखो कुछ ऐसा होता है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ऐसा ऐसा खड़ा होता है मान लो, ठीक है। और ऐसे ऐसे बॉक्स बना रहता है, ठीक है। यहाँ भी एक दो तीन ऐसे लिखा रहता है। तो ये उदग्र स्तंभ है। उदग्र मतलब क्या? वर्टिकल, ये उदग्र है, ठीक है। उदग्र स्तंभ किस स्तंभों क्या बोलते हैं हम? वर्ग कहते हैं, ठीक है। आवर्त सारणी में तो वर्ग कितने थे इसमें? मेंडलीफ के आवर्त सारणी में आठ वर्ग थे, खड़े खड़े, यहाँ चिन्ह बना लेना ऐसे, ठीक है। और आवर्त सारणी के क्षैतिज कतारें, क्षैतिज मतलब सीधी, ये ये कतारें, ये वाली कितनी थी? ये सात आवर्त थी। क्षैतिज कतारें को हम क्या बोलते हैं? आवर्त कहते हैं, जो सात थी, ओके। तो प्रतिपादन मेंडलीफ ने किया था, तो यहाँ से पता चला। अब हम चलते हैं मेंडलीफ की आवर्त सारणी की उपयोगिता क्या क्या थी उसके बारे में डिस्कस करते हैं, तो उसको कॉपी कर लो।
तो चलो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं मेंडलीव की सारणी की उपयोगिता क्या क्या थी, ठीक है। उपयोगिता मतलब उपयोग में क्या क्या आते थे। नियमित अध्ययन में सुविधा होने लगी, अध्ययन में आसानी होने लगी, नए तत्वों का पूर्वानुमान मिलने लगा। क्योंकि मेंडलीव क्या थे, वो आवर्त सारणी बनाए थे जिसमें वो सोचे थे कि जगह छोड़ दिए थे कि बहुत सारे तत्वों के, ठीक है, कि ये तत्व भविष्य में खोजे जाएंगे तो यहाँ मुझे लिखना है, जगह छोड़ देते, इसीलिए ज़्यादा फेमस हो गए थे, ठीक है। उपयोगिता कि नए तत्वों का पूर्वानुमान लग जाता था, गैप छोड़ दिए थे, ठीक है, परमाणु द्रव्यमान में सुधार आ गया था, ओके। तो ये सब थी उपयोगिता मेंडलीव आवर्त सारणी की, ठीक है। एक और लिख सकते हैं कि अध्ययन में सुविधा हमको होने लगी, ओके। तो जो था नए तत्व पूर्वानुमान और परमाणु द्रव्यमान सुधार, तो नए तत्व का पूर्वानुमान कैसे लगा है, देखो एक का बोरोन जगह जहाँ छोड़ दिए थे वहाँ लीजिए थे एक का बोरोन, एक का एल्युमिनियम, एक का सिलिकॉन। एक का बोरोन जो बाद में भविष्य में खोजे जाने वाले तत्व कौन से थे, स्कैंडियम। एक का एल्युमिनियम में क्या भरा गया, जर्मेनियम। एक का सिलिकॉन में गैलियम। तो याद रखना इंपॉर्टेंट है, एक का बोरोन, एक का एल्युमिनियम, एक का सिलिकॉन, जर्मेनियम, ये स्कैंडियम, जर्मेनियम, गैलियम, ठीक है। तो मेंडलीव आवर्त सारणी के दोष क्या कहते हैं, दोष मतलब जिनके कारण इसका क्या हुआ, ड्रॉबैक हुआ, ओके, मतलब इसका गिरावट पे आई। हाइड्रोजन का स्थान गलत था, मतलब अभी भी जो आधुनिक आवर्त सारणी है उसमें भी हाइड्रोजन का स्थान अभी भी बहुत सारे वैज्ञानिक बोलते हैं गलत है, कोई बोलता सही है, मतलब हाइड्रोजन का स्थान कोई बैलेंस नहीं है, क्योंकि हाइड्रोजन जो क्षार धातु में रखे गए हैं अगर आप जानते होंगे फर्स्ट वर्ग में है, लेकिन जो हेलोजन वर्ग होते हैं सत्रहवां वर्ग, उससे भी उनका गुण मिलता है, लेकिन वही उसके लिए घातक साबित होता है, ठीक है। तो हाइड्रोजन का स्थान गलत हो गया। दुष्प्राय मृदा तत्वों का स्थान, ठीक है, दुष्प्राय मृदा तत्व कौन कौन से होते हैं, लेंथेनॉइड, एक्टिनॉइड, तो इसको अलग स्थान दे दिया गया। अब देखोगे आवर्त सारणी के नीचे में लेंथेनॉइड और एक्टिनॉइड का समूह बना हुआ है, ठीक है। तो लेंथेनॉइड का परमाणु क्रमांक संतावन से इकहत्तर, ये कहाँ क्या है, परमाणु क्रमांक है, क्या है, परमाणु क्रमांक, तो ये भी परमाणु क्रमांक है। और एक्टिनॉइड दो समूह हैं, लेंथेनॉइड, एक्टिनॉइड, इसको हिंदी में लिख लेना, इसका नवासी से 103 क्रमांक होता है परमाणु क्रमांक, ठीक है, याद रहेगा। और तत्वों का असंगत युग्म था, असंगत युग्म मतलब कोई समान गुण वाले तत्वों को अलग, असमान को अलग, ऐसे कर दिया गया था। कुछ समान तत्वों को अलग अलग रखा जा रखा जाना, बता दिया अभी। समस्थानिकों का स्थान मिला। समस्थानिक क्या होते हैं, समस्थानिक को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं पता है, आइसोटोप। क्या बोलते हैं हम, आइसोटोप्स। आइसोटोप मतलब क्या होता है, जिनका परमाणु क्रमांक सेम हो, ठीक है, लिख लो आप, कहाँ यही लिख लेता हूँ, जिनका परमाणु क्रमांक, मैं ऐसे लिख के चलेगा ना, सेम हो, ठीक है, लिख लो सेम हो, बुक में दिया है लेकिन मैं समझाने के लिए दिया, जिसका परमाणु क्रमांक सेम हो, ये आइसोटोप होते हैं। और परमाणु द्रव्यमान क्या हो, अलग अलग हो, चलेगा। और क्या होता है, आइसोबार एक होता है, क्या होता है, आइसोबार, सुने होंगे नाम, इसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं, समभारिक, ओके, समभारिक मतलब जिनका परमाणु द्रव्यमान सेम हो, भार से लग रहा है परमाणु द्रव्यमान सेम हो। आइसोबार में परमाणु द्रव्यमान सेम होता है, लेकिन आइसोटोप में या समस्थानिक में परमाणु क्रमांक सेम होता है। बात समझ में आ रही है? तो इसको कॉपी करो और ये फिर से रिपीट कर लो, एक का बोरोगोन, एक का एल्युमिनियम, एक का सिलिकॉन और स्कैंडियम, जर्मेनियम, गैलियम, याद रहेगा। तो कॉपी करो, आगे बढ़ते हैं और मोस्ले का एक्स किरणें के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है, मतलब आधुनिक आवर्त सारणी के बारे में। चलो तो चलो फ्रेंड्स, मोस्ले का आवर्त सारणी की बात करते हैं, ठीक है। मोस्ले का आवर्त सारणी हो क्या असल में? मोस्ले का आवर्त सारणी मतलब आधुनिक आवर्त सारणी जिसको हम बोलते हैं, ठीक है। तो परमाणु द्रव्यमान नहीं, परमाणु संख्या ही तत्वों का अधिक मौलिक गुण है। बात समझ में आ रही है? किसका कहना है? मोस्ले का आवर्त सारणी का। परमाणु द्रव्यमान नहीं, परमाणु क्रमांक ही असली मौलिक गुण है। तत्वों के भौतिक एवं रासायनिक गुण उनके परमाणु संख्या के आवर्त फलन होते हैं, लेकिन मेंडलीफ क्या कहते हैं? परमाणु द्रव्यमान के आवर्त फलन। ये उल्टा है, परमाणु संख्या के आवर्त फलन, जो कि अभी हम मानते हैं, ठीक है। यही हमारा आधुनिक आवर्त सारणी है जो अभी हम चला रहे हैं, ठीक है। इसके विवरण क्या क्या है देखो, आधुनिक आवर्त सारणी में उनकी बढ़ती हुई परमाणु संख्या क्रम में सजाया गया, भैया आवर्त फलन तो सजाया जाएगा। दूसरा, इनमें कुल सात आवर्त हैं। कितने आवर्त हैं? सात आवर्त। उसमें भी सात ही आवर्त थे मेंडलीफ वाले में। द्वितीय एवं तृतीय आवर्त में आठ तत्व हैं, द्वितीय और तो चलो बात करते हैं इसके बारे में, ठीक है। तो दीर्घ आवर्त कहते हैं। आधुनिक आवर्त सारणी में अठारह वर्ग होते हैं, पता है आपको, एटीन वर्ग। वर्ग मतलब ग्रुप, ओके, और आवर्त मतलब पीरियड। वर्ग एक से दो एवं तेरह सत्रह प्रतिनिधि तत्व कहलाते हैं। वर्ग तीन से बारह संक्रमण तत्व, ठीक है। वर्ग एक क्षारीय धातु, वर्ग दो क्षारीय मृदा, वर्ग सत्रह हेलोजन, वर्ग अठारह उत्कृष्ट गैस। ये सब आपको याद होना चाहिए, बात समझ में आ रही है। तो आज के लिए इतना ही, और जो अगला विवरण रहेगा वो हम अगले लेक्चर में बात करेंगे। तो thanks for watching my video. आज के लिए इतना ही, पढ़ाई करते रहिए, ऑल द वेरी बेस्ट.